हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं चैनल Campus News. दोस्तों, दिल्ली विश्वविद्यालय के स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग के सेकेंड सेमेस्टर के ऐसे छात्र जिन छात्रों ने जो है अपना REGISTRATION नहीं किया था, या फिर ये कहें कि सेकेंड सेमेस्टर का उन्होंने जो है सब्जेक्ट चूज नहीं किया था, और इसी वजह से जब अभी असाइनमेंट बेस्ड एवोल्यूशन के माध्यम से उनका एग्जाम चल रहा था तो उन्हें जो है नहीं हिस्सा लेने दिया गया था। उन्हीं छात्रों के लिए जो है एक बार फिर से जो है REGISTRATION की डेट जो है एक्सटेंड कर दिया गया है। आप जो है 24 तारीख और 25 तारीख शाम के 5 बजे तक ये फॉर्म जो है फिलअप कर सकते हो, और साथ में उसके बाद जो है अपना असाइनमेंट बेस्ड एवोल्यूशन के माध्यम से एग्जाम भी जो है दे सकते हो। तो आज हम इसी के ऊपर में चर्चा करेंगे। बाकी अगर आप चैनल पे नए हो चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल का बटन दबा लीजिएगा ताकि DUSOL से रिलेटेड सारा अपडेट हमारे चैनल पे आपको मिलता रहे। तो दोस्तों SOL के ऑफिशियल वेबसाइट जो कि S O L dot U dot A C dot in है, इस पर जाएंगे तो आपको रेड कलर में सबसे ऊपर में ही दिख रहा होगा UG last chance for submission of the optional paper for UG semester second A B E examination 2021। तो यही नोटिफिकेशन है जो कि SOL की तरफ से जो है रिलीज़ किया गया है। तो इसको हम डाउनलोड कर लेते हैं और देखते हैं कि आखिर क्या-क्या कहा गया है। The last chance for the submission of optional paper for UG semester second ABE examination 2021, यानी कि इसमें यही साफ-साफ कहा गया है कि जो भी छात्र अपना REGISTRATION नहीं किया था सेकेंड सेमेस्टर का, उन्हीं को लेके जो है लास्ट चांस एक बार फिर से, और जिन भी छात्रों ने अपना जो है सब्जेक्ट सेलेक्ट नहीं किया था वो जल्द से जल्द जो है अपना सब्जेक्ट जो है सेलेक्ट कर लें। अभी जो है असाइनमेंट बेस्ड एवोल्यूशन के माध्यम से 18 अगस्त से जो है एग्जाम चल रहा था, तो उन्हीं में जो है इन छात्रों को जो है हिस्सा नहीं लेने दिया गया था, क्योंकि इन्होंने जो है सेकेंड सेमेस्टर का रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिलअप नहीं किया था, इसी वजह से। तो इसी को लेके जो है अब से दोबारा एक बार डेट बढ़ा दिया गया है। आप जो है 24 तारीख और 25 तारीख जो है शाम के 5 बजे तक आप ये फॉर्म जो है फिलअप कर सकते हो, और उसके बाद जो है आपका 26 और 27 तारीख को जो है असाइनमेंट बेस्ड एवोल्यूशन के माध्यम से जो है एग्ज़ाम होगा, फिर उसमें आप जो है हिस्सा ले सकते हो। और ये दो ही दिन में आपको एग्ज़ाम जो है देना होगा, और इसका क्वेश्चन पेपर ऑलरेडी जो है SOL के ऑफिशियल वेबसाइट जो कि S O L dot D U dot A C dot in है, इस पर रिलीज़ कर दिया गया है। तो वहाँ पे जो भी आपका सब्जेक्ट है, जो भी कोर्सेज है, उस कोर्सेज और सब्जेक्ट के हिसाब से जो है आप अपना असाइनमेंट दे सकते हो। तो ध्यान रखें 25 तारीख तक अगर आपने REGISTRATION नहीं किया है तो वो जल्द से जल्द कर ले, और उसके बाद जो है 26 और 27 तारीख को जो है आपको सभी सब्जेक्ट का अपना असाइनमेंट जो है तैयार करके वापस जो है अपलोड करना होगा। तो उम्मीद है कि आपको इस अपडेट के बारे में पता चल गया। बाकी आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया तो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा, और चैनल पे नए हैं चैनल को भी SUBSCRIBE जरूर कर लीजिएगा ताकि इसी तरह से और वीडियो हमारे चैनल पे आपको मिलता रहे। बाकी शुक्रिया, धन्यवाद।